सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि हम आपको प्रीवियस ईयर के पेपर का सॉल्यूशन करा रहे थे, तो यदि आपने वो नहीं देखे हैं आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं B T C D El Ed fourth semester के। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं B T C D El Ed fourth semester के दो हज़ार उन्नीस के मॉडल पेपर। तो सबसे पहले हम देखेंगे साइंस का मॉडल पेपर। इसमें मैंने बहुत ही अच्छे से अच्छे प्रश्नों को रखा है जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो में एग्जिट करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अन्य लोगों के साथ भी शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि दूसरों को भी हेल्प मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं बहुविकल्पीय उत्तरीय प्रश्न से। तो पांच टोटल बहुविकल्पीय आते हैं। पहला बहुविकल्पीय है नव डार्विनवाद नाम किसने दिया? ऑप्शन है आपके पास Lamarck, Darwin, Hugo de Vries और विलियम हक्सले। मैं यहाँ पर इस मॉडल पेपर में केवल और केवल प्रश्न ही आपको सभी बताऊंगा, उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में स्वयं टाइप करके बताना है और यदि कोई उत्तर आपको नहीं आ रहा है तो उसे मैं कमेंट सेक्शन में ही बता दूंगा। फिर भी यदि आपको लगे कि इसका सॉल्यूशन का वीडियो मुझे अलग से बनाना चाहिए तो कमेंट सेक्शन में टाइप करके अवश्य बताइएगा। अगला प्रश्न दो है, आवेश का मात्रक क्या है? कैलोरी प्रति ग्राम, जूल प्रति डिग्री सेल्सियस, कुलाम या किलो कैलोरी डिग्री सेल्सियस। तीसरा बहुविकल्पीय है उन्नीस सौ चौरासी में किस वैज्ञानिक ने एच I we का आविष्कार किया था? चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है लुक मॉन्टेग्नियर, दूसरा ऑप्शन है रॉबर्ट सी गैलो, तीसरा ऑप्शन है क्रिश्चियन बर्नार्ड और चौथा ऑप्शन है लुइस पाश्चर। अगला प्रश्न चार है, कॉपर पायराइट का सूत्र इनमें से कौन सा है? C U F E H two. यहाँ पर जो एस के साथ में टू लिखा है थोड़ा सा नीचे लिखा रहता है, टाइपिंग में यहाँ पर नहीं लिखते बनता है, इसलिए मैंने आपको अलग से बता दिया। दूसरा ऑप्शन है सी you two O, तीसरा ऑप्शन है सी you to S और चौथा ऑप्शन है C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइज। लास्ट बहुविकल्प है आपका सर्प के काटे व्यक्ति को रोकना चाहिए। पहला ऑप्शन है लेटने से, दूसरा ऑप्शन है सोने से, तीसरा ऑप्शन है बैठने से और चौथा ऑप्शन है चलने से। तो सारे बहुविकल्पी हो गए हमारे। बढ़ते हैं हम अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न की तरफ। अति लघु उत्तरीय प्रश्न प्रश्न नंबर छः से लेकर प्रश्न नंबर ग्यारह तक हमारे आते हैं। तो चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर छः की। कारण बताइए कि एक दूसरे से रगड़ी हुई दो वस्तुएं एक दूसरे को आकर्षित करती हैं। तो आपको कारण बताना है कि ऐसा क्यों होता है। अति लघु में है तो अति लघु के आधार पर ही आपको उतनी जो लेंथ है वो उत्तर की रखनी है। प्रश्न सात है, उत्परिवर्तनवाद क्या है?
इसमें उत्परिवर्तनवाद के बारे में बताना है, किन्होंने जो है इसका नाम दिया, वो सारी चीज़ें। अगला प्रश्न आठ है, जीव द्रव्यमान का पिरामिड क्या है। अगला प्रश्न नौ है, लोहे या एल्यूमिनियम में से किसी एक के दो अयस्कों के नाम लिखिए। अयस्कों से एक ना एक प्रश्न आने की संभावना रहेगी, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा अयस्क सभी के याद जरूर कर लीजिएगा, भले ही केवल और केवल दो याद करिएगा। तो यहाँ पर आपको लोहे या एल्यूमिनियम में से किसी एक के जो है वो दो अयस्क बताने हैं। अगला प्रश्न दस है, मेंडलीव की आवर्त सारणी में संशोधन किस वैज्ञानिक ने किया था? उस वैज्ञानिक का नाम आपको लिखना है। अति लघु में प्रश्न है, वन लाइनर का। और लास्ट हमारा अति लघु है, प्रतिरक्षी और प्रतिजन से आप क्या समझते हैं? तो इन दोनों के बारे में आपको बताना है। एक को हम कहते हैं एंटीबॉडी और एक को कहते हैं हम एंटीजन। तो इन दोनों के बारे में आपको बताना है। अति लघु हमारे समाप्त होते हैं, बढ़ते हैं अब लघु उत्तरीय प्रश्न की तरफ। लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करें तो प्रश्न नंबर बारह से लेकर प्रश्न नंबर अठारह तक हमारे प्रश्न आते हैं। आगे प्रश्न पर बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए, प्रश्न पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम आगे आपको और मॉडल पेपर अच्छे से अच्छे प्रश्न जो है वो प्रोवाइड कर सकें। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न देखते हैं बारह, धातु तथा अधातु में अंतर बताइए। अगला प्रश्न तेरह है, ओम के नियम को परिभाषित कीजिए तथा प्रतिरोध व विद्युत में संबंध लिखिए। इस प्रश्न को मैंने यहाँ पर इसलिए रखा है क्योंकि ये प्रश्न देखेंगे तो आप अपने जो गाइड से पढ़ रहे हैं या बुक से पढ़ रहे हैं, हो सकता है वहाँ पर आपको देखने को ना मिले, परंतु प्रीवियस ईयर पेपर में ये प्रश्न आया था, तो इससे आपको ये भी अंदाज़ा लगेगा कि कुछ चीज़ें जो आपकी गाइड या बुक में हो सकता हो ना मिले, वो भी आपको जो है आपके पेपर में देखने को मिल सकते हैं। तो थोड़ा सा लेवल जो है वो मेंटेन करके चलिएगा। ये आपका प्रश्न ओम के नियम वाला प्रीवियस ईयर पेपर हम सॉल्व करा चुके हैं, वहाँ पर जो है आपको वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अगला प्रश्न चौदह है, पिग आयरन से क्या अभिप्राय है, इसका उपयोग जो है वो कहाँ करते हैं। अगला प्रश्न पंद्रह है, प्राथमिक उपचार के सिद्धांत लिखिए। अगला प्रश्न सोलह है, हेपेटाइटिस बी को संरचनात्मक चित्र सहित समझाइए एवं इसके रोकथाम तथा उपचारों को भी लिखिए। अगला प्रश्न सत्रह है, लाल रक्त और श्वेत रक्त कणिकाओं में अंतर बताइए। और अगला और लास्ट इस वीडियो का प्रश्न अट्ठारह है, परावर्तनी भट्टी या वात्या भट्टी में से कोई एक सचित्र वर्णन कीजिए। परावर्तनी भट्टी या वात्या भट्टी में से कोई आपको एक जो है यहाँ पर बताना है। इसी से रिलेटेड आपका जैसे कि निस्तापन, भर्जन, प्रगलन, इन सभी को भी पढ़ अवश्य लीजिएगा। ये सभी मैं इनमें शामिल नहीं कर पाया हूँ, परंतु ये भी जो है आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं।
तो इसी के साथ हमारे ये सेट समाप्त होता है। सभी लोग बहुविकल्पी उत्तरीय प्रश्न और अति लघु सेक्शन में जो प्रश्न आप टाइप कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, उन सभी का उत्तर अवश्य बताइएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.